प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत से अधिक सीट हासिल कर एक बार फिर सत्ता अपने नाम कर ली है। अब 30 मई को वह दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। भाजपा को मिले प्रचंड बहुमत के बाद अब नई सरकार के नए एजेंडे को लेकर चर्चाएँ तेज हो रही हैं। इस बार खास बात यह होगी कि वह सौ दिन नहीं, बल्कि एक हज़ार दिन के एजेंडे पर कार्य करेंगे, जिसे 2022 के मध्य तक खत्म करना अनिवार्य होगा। आइए जानते हैं नरेंद्र मोदी के एक हज़ार दिन के एजेंडे में क्या-क्या शामिल है। देश के युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए नरेंद्र मोदी सरकार ने कई प्रयास किए हैं। 30 मई को शपथ लेने के बाद इस दिशा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक और बड़ा कदम उठा सकते हैं। कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार नई औद्योगिक नीति लाने जा रही है। इसके तहत सालाना 6.93 लाख करोड़ रुपए की एफडीआई देश में आ सकती है। बीते साल यह आंकड़ा 4.16 लाख करोड़ था। केंद्र सरकार का रोजगार के मौके पैदा करने वाली नीतियों पर विशेष जोर रहेगा। लोगों के लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए भी मंत्रालय का जोर होगा। भारत में किसानों का मुद्दा वर्षों से चलता आ रहा है। कर्ज में डूबे किसानों को इस साल केंद्र सरकार ने छह हजार रुपए देने का वादा भी किया था। अब 30 मई को नरेंद्र मोदी द्वारा दोबारा शपथ लेने के बाद किसानों के लिए एक और बड़ा कदम उठाया जा सकता है। किसानों की समस्या दूर करने के लिए कृषि एक्सपोर्ट नीति में बदलाव किया जा सकता है। बता दें कि नए नियमों के अनुसार किसानों द्वारा किए गए निर्यात पर इंसेंटिव्स बढ़ाया जा सकता है। इसके साथ ही पीएम आशा जैसी प्रोक्योरमेंट पॉलिसी को भी रिव्यू किया जा सकता है। भाजपा ने एजेंडे पर काम करना शुरू कर दिया है। सरकार का पावर सेक्टर के पावर बैक प्लान के जरिए 24 घंटे बिजली देने का लक्ष्य है। इस एजेंडे के जरिए भाजपा का लक्ष्य लोगों तक ज्यादा सुविधाएँ प्रदान करने का है। इस दौरान बिजली डिस्ट्रीब्यूशन घाटे को 15% से कम लाने की डेडलाइन भी तय होगी। इसके लिए मंत्री समूह की सिफारिशों की समीक्षा होगी। इसके साथ ही थर्मल पावर प्लांट्स के बकाये के भुगतान के लिए भी एक प्रणाली भी तैयार होगा। इसके लिए संशोधित टैरिफ पॉलिसी पर सहमति बनाने का प्रयास होगा। बता दें कि मौजूदा समय में पावर सेक्टर में एनपीए 5.9% के करीब है। बैंकों को एनपीए को कम करने के लिए सख्त कदम उठाए जा सकते हैं। इसके लिए कर्ज के नियमों में बदलाव किया जा सकता है। भाजपा के एजेंडे में बैंकिंग सेक्टर एवं दिवालिया कानून में बदलाव शामिल हैं। 30 मई को शपथ लेने के बाद मोदी सरकार इंसॉल्वेंसी एवं बैंक्रप्सी कोड में भी संशोधन कर सकती है। सरकार द्वारा इंसॉल्वेंसी मामलों की प्रक्रिया को तेज करने और उनकी लागत घटाने की पहल की जा सकती है। खास बात यह है कि सरकार द्वारा दिवालिया हो चुकी कंपनियों की विदेशी संपत्तियों तक पहुंचना सुनिश्चित किया जा सकता है। इतना ही नहीं, सरकार insolvency regulator individual solvency regulations लाने की भी पहल कर सकती है।
दोस्तों, ये था बहुत महत्वपूर्ण वीडियो। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। साथ ही साथ वी फॉर Vinnovative को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।